सतगुरु रूपी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, सतगुरु माता जी का शुक्राना। सतगुरु माता जी की कृपा से ही हम ये गुरु चर्चा का, ये जो सतगुरु माता जी की हजूरी में हमें वर्चुअल समागम देखने को, सुनने को मिल रहे हैं, ये सतगुरु की कृपा से ही सब कुछ हो रहा है। सतगुरु का लाख लाख शुक्राना है। हाँ संगत जी, फ्राइडे को जो सतगुरु माता जी की हजूरी में तीन सितंबर को इंटरनेशनल समागम यूके का हुआ, उसमें आयरलैंड, स्कॉटलैंड के जो जो भी थे महात्मा, सभी ने इतना अच्छा हमें सत्संग के द्वारा समझाया। तो यहाँ पर भी सतगुरु माता जी की स्टेज के पीछे जो लाइनें लिखी हुई थी उनसे भी हमें सीख मिली। लिखा हुआ था, the world will change when we change. कहते हैं कि जब हम अपने आप को बदल लेंगे तो सारा संसार हमें बदला हुआ नजर आएगा। तो सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने भी अपने विचारों में हमें समझाया कि हमने अपना सुधार करना है, हमने अपनी कमियों को सुधारना है, हमने दूसरों की तरफ नहीं देखना। हमने मानव, हमें यह मानव शरीर मिला है तो हमने मानव वाले गुण ही अपनाने हैं। परमात्मा की बनाई हुई सारी रचना से हमने प्यार करना है। हम हर पल मन में समर्पित भाव रखें और हमेशा पॉजिटिव थॉट्स ही रखें। इस तरह सतगुरु माता जी ने हमें समझा दिया, जब हम अपना सुधार करेंगे तो सारा संसार अच्छा ही नजर आएगा। जो भी सतगुरु माता जी हमें समझा रहे हैं, हम इन बातों को अपना अमल रूप में ढालते चले जाएं। हाँ संगत जी, दासी सतगुरु माता जी की कृपा से ही आप जी के चरणों में ये वननेस के विचार रखने जा रही है। वननेस मीन्स एकत्व। कहते हैं कि केवल एक निरंकार की सत्ता सब जगह विद्यमान है और दूसरी कोई वस्तु कहीं भी नहीं है। अर्थात संसार भी संसार नहीं, निरंकार ही है। तभी तो कहा गया है कि यह जग ईश्वर रूप है, भला बुरा नहीं कोए, जाके जैसी भावना वैसा ही फल होए। खालिक बिन खाली नहीं, सुई धरन की ठोर, दसों दिशा में राम है, राम बिना नहीं और। पाक कुरान में इसी को अल्लाह वाहिद कहकर एकत्व का संदेश दिया गया है। पवित्र बाइबल में भी यही कहा गया है, I and my father both are one, मैं और मेरे पिता दोनों एक हैं। अर्थात जीव और ब्रह्म दो नहीं एक ही हैं। आदि ग्रंथ में भी एक ओंकार सतनाम कहकर इसी की घोषणा की गई है। और सनातन धर्म में भी यही कहा गया है कि एको ब्रह्म द्वितीयो नास्ति, अर्थात एक ब्रह्म के अलावा दूसरी कोई वस्तु संसार में है ही नहीं। जो व्यक्ति आत्मसमर्पण के द्वारा इस एक में ही अपने आप को विलीन कर देता है और इसके साथ एक हो जाता है, उसका अहंकार पूरी तरह से खत्म हो जाता है। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने भी हमें कहा है, एक को जानो, एक को मानो और एक हो जाओ। अर्थात एक को जानकर और इसका विश्वास करके इसके साथ इकमिक हो जाना ही प्रेमा भक्ति है। युग पुरुष शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज के अनुसार इस एकत्व का प्रचार करने के लिए ही सतगुरु संसार में आया करता है। सतगुरु आਉਂਦਾ दुनिया उत्ते एके दे प्रचार लई, किंतु सतगुरु से पहले इसकी पहचान करनी पड़ती है और जो इसको पहचान लेते हैं वह इस एक में समाकर, इस एक में समर्पित होकर इसके साथ इकमिक हो जाते हैं। एके ਨੂੰ ਪਹਿਚਾਨਣ ਵਾਲੇ ਏਕੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, अर्थात जिसने इस एक को पहचान लिया वह इसमें समाकर एकमिक हो जाता है। जो इसके साथ एकमिक नहीं हुआ तो समझो उसने इसे पहचाना भी नहीं। संत कबीर जी भी कहते हैं, राम कबीरा एक भय है, कोई ना सके पहचानी। पवित्र गुरबाणी भी फरमाती है, गुर कृपा जय नर को कीनी, तिही इही जुगत पछाणी। नानक लीन भयो गोबिंद सियों ज्यों पानी संग पानी। शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज भी फरमाते हैं, धन गुरु ते धन गुर सिख ने, जो इकमिक हो जांदे ने, पांदे ने अवतार नाम जो अपना आप गवांदे ने। अर्थात वह सतगुरु और उसके गुरसिख दोनों ही धन्य हैं जो अपने निरंकार गुरु के साथ मिलकर एकमिक हो जाते हैं। जिसने अपने आप को गंवाया ही नहीं, यानी कि अपने अहंकार को मिटाया ही नहीं, उसने प्रभु को पाया भी नहीं। यदि वह कहता है कि मैंने प्रभु पाया है तो वह सच नहीं कह रहा है। कबीर कसौटी राम की झूठा टिके न कोय, राम कसौटी सो सहे जो मर जीवा होए। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही, आपा पर का मिट गया दीपक रेखा माही। कहते कि जब मेरे अंदर अहंकार था तब मुझे परमात्मा नहीं मिला, अब मैंने अहंकार को ख़त्म कर दिया है तो परमात्मा मुझे मिल गया है। कहते हैं कि अब अपने बेगाने का सारा भेद ही ख़त्म हो गया है, अब सभी मुझे प्यारे लगते हैं, सभी मुझे अपने लगते हैं।
कहते हैं कि इसी को तो प्रेमा भक्ति कहा गया है। जब हर एक में इस परम पिता परमात्मा की ज्योति नजर आती है, फिर दो नहीं लगते, फिर जीव और ब्रह्म एक हो जाते हैं, तो फिर इसी को ही प्रेमा भक्ति कहा गया है कि भक्ति में प्रेम आ गया है। युग पुरुष शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज फरमाते हैं, पूरे गुरु दी शरणी जाके बंदे अपना आप मिटा, कि सतगुरु, पूर्ण सतगुरु की शरण में जाकर अपनी मैं को ख़त्म कर, अपने अहंकार को ख़त्म कर, फिर तुझे ये परमपिता परमात्मा मिल जाएगा। जिस तरह कहते हैं कि एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती, इसी तरह एक मन में निरंकार और अहंकार दोनों नहीं समा सकते। जब अहंकार पूरी तरह मन से निकल जाता है तो ये निरंकार समा जाता है। सूफी संतों ने भी कहा है, मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे, कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। अपने अहंकार को मिटाना, अपनी हस्ती को ख़त्म करना प्रेम द्वारा ही संभव है। प्रेम में इतनी शक्ति है कि वह हर जगह एक प्रेमी के ही दर्शन इस प्रकार कर सकता है कि जहाँ दर्शक भी ना रहे, केवल दृश्य ही रह जाए। शंकराचार्य जी ने भी कहा है कि जब दर्शन, दृश्य और दृष्टा तीनों मिलकर एक हो जाते हैं तो वहाँ पर ही भक्ति की प्राप्ति हो जाती है। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने भी एकत्व की इस अलौकिक स्थिति में पहुंचकर दृष्टा और दृश्य बन जाना इस बात को समझाया। इसी बात को भगवान श्री कृष्ण जी ने भी कहा है, जो यह देखता है कि सब में एक ही वासुदेव है, ऐसा भगत महात्मा दुर्लभ है, ऐसा भगत बहुत मुश्किल से मिलता है। वासुदेव का अर्थ स्पष्ट करते हुए शंकराचार्य जी ने कहा है कि वासुदेव वह देव जिसमें सब वास करते हैं, जो देव सब में वास करता है वह वासुदेव है, यानी कि वह परमात्मा है। फिर एकत्व के सिद्धांत को समझाने के लिए इस तरह भी कहा कि जब हम यात्रा में चलते हैं तो छोटे-छोटे बैग बड़े बैग में डाल लेते हैं, जिससे वे अलग-अलग नहीं गिने जाते, बल्कि एक ही बल्कि एक ही वो गिना जाता है। इसी तरह सारे संसार के जड़ चेतन एक निरंकार के अंतर होने के कारण कहा जाता है, तेरा रूप है ये संसार। केवल ये संसार केवल, कहते हैं कि ये जो सारा संसार है ये निरंकार का ही रूप है, कोई अलग नहीं है। जैसे अनेक लहरों में एक ही पानी है, अनेक घड़ों में एक ही मिट्टी है, अनेक कपड़ों में एक ही रुई है, अनेक बल्बों में एक ही बिजली चमकती है, इसी तरह सारे संसार में एक ही निरंकार विराजमान है। संत धर्म सिंह शोक जी ने भी कहा है, मैं भी हाँ ते तू भी ए, ए गल कुछ जचदी नहीं, मैनू अपनी होंद तो इनकार करना पड़ेगा, फिर ना मैं रहूँगा ना तू रहेगा, केवल एक ही रहेगा। स्वामी राम तीरथ जी ने भी कहा है, मैं मैं ना रहूं तू तू ना रहे, मुझ में दुई की बू ना रहे, आरज़ू है कि आरज़ू ना रहे, जुस्तजू है कि जुस्तजू ना रहे। यह सारा संसार निरंकार रूपी सागर की लहर या बुलबुला है। शायर ने कहा है, दरिया की हुआ दरिया की हुबाब से है ये सदा, मैं और नहीं तू और नहीं, मत जान मुझे अपने से जुदा, मैं और नहीं तू और नहीं। आईना मुकाबिल मुख जो धरा, तब बोल उठा यूं अक्स उसका, क्यों देख के हैरान यार हुआ, मैं और नहीं तू और नहीं। अर्थात निरंकार सतगुरु के अलावा इस सारे ब्रह्मांड में अन्य किसी का भी अस्तित्व नहीं है। जो भगत इसी एकत्व की स्थिति को प्राप्त कर लेता है वह मन वचन कर्म द्वारा सतगुरु से ही प्यार करता है, नहीं तो रावण की तरह मन वचन कर्म से अलग अलग रहता है। जैसे रावण के वचन में शिव की भक्ति, मन में सीता जी और कर्म में अपहरण जैसे अपराध रहे, इसी प्रकार यदि भगत एकत्व की स्थिति को प्राप्त नहीं करता तो वह दुई में फंसकर परमात्मा से अलग ही रहता है। शहंशाह जी ने भी संपूर्ण अवतार वाणी में फरमाया है, दुई दे चक्कर विच फंस के बंदा हो गया रब तो वख। एकत्व के बिना द्वैत या दुई की अवस्था हमें भगवान से अलग कर देती है। nirankari mission द्वारा प्रचारित और प्रसारित व्यवहारिक वेदांत पर आधारित यह सरल दर्शन है, जिसके अनुसार मानव मात्र को शिक्षा दी जाती है कि ਇੱਕ ਨੂੰ ਜਾਣ ਕੇ ਘਟ ਘਟ ਅੰਦਰ ਸਭਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨ, ਇੱਕ ਨੂੰ ਜਾਣ ਕੇ ਘਟ ਘਟ ਅੰਦਰ ਸਭਨਾਂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਨ, ਗੁਣ ਗਾਵਣ ਨਿਤ ਐਸੇ ਇੱਕ ਦੇ, ਐਸੇ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਕਰਨ, ਐਸੇ ਇੱਕ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇੜਾ ਜਗ ਦਾ ਪਾਰ ਕਰਨ।
श्वास श्वास इस इक नू सिमरन, दूजा कदे ध्यावण ना। कहे अवतार ओ पूरे गुरसिख, इक नू कदी भुलावण ना। यह ना भूलने वाला सुमरन ही सर्वोत्तम है, जो एकत्व का अनुभव करवाता है। यह एकत्व या प्रेमा भक्ति की स्थिति तभी हो सकती है जब बीच में संसार ना रहे। सतगुरु चरण शरण में निष्कपट भाव से पहुंचकर ही यह संभव हो पाता है, क्योंकि तेरे दर ते आके सतगुरु दुनिया दा कुछ ध्यान नहीं रहंदा, विक जांदी ए अपनी दुनिया, मैं मेरी दा मान नहीं रहंदा। चार चुफेरे तूइयों दिसदा, दूजी वस्त नजर नहीं आउंदी। इस दुनिया विच वस जांदे अपनी भी कुछ खबर नहीं आउंदी। देह से विदेह होने पर भगत, भक्ति, भक्ति, भगवान और गुरु ये चारों एक हो जाते हैं। भगत, भक्ति, भगवान और सतगुरु ये चारों एक हो जाते हैं। फिर देह से विदेह भगत हो जाता है, इस शरीर से ऊपर उठकर भक्ति करता है। भगत भक्ति भगवंत गुरु चार नाम तन एक, इनके पद वंदन किए नासे विघ्न अनेक। इस तरह हमें ये वननेस पर सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज भी हमें समझा रहे हैं, वो भी हमें यही कह रहे हैं, एक को मानो, एक को जानो और एक हो जाओ। sampuran hardev vani में भी सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने हमें समझाया है, भाव दुई का मिटने से ही एकत्व आ पाता है, एक से एकमिक हो जाना ही एकत्व कहलाता है। हर कोई इंसान जगत का एक पिता का अंश है, अलग अलग दिखते हैं लेकिन एक हमारा वंश है। एकत्व का भाव हो दिल में तो धरती गुलजार बने, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण हरा भरा संसार बने। एकत्व को कायम करते जाना है सद्भाव से, कहे हरदेव मिलन में सुख है, दुख मिलता अलगाव से। इस परम पिता परमात्मा के चरणों में जुड़कर आनंद ही आनंद है। यहाँ पर सुख ही सुख है, दुख नाम की कोई भी चीज नहीं है। इसलिए हम हमेशा सतगुरु के चरणों से मन वचन कर्म से एक होकर जुड़े रहें। हम इस एक के साथ जुड़े रहें और एकत्व को प्राप्त करके हम अपनी स्थिति इसी तरह बना लें कि हम दो नहीं, ये जीव और ब्रह्म एक ही हैं। संगत जी, इस तरह हमें सतगुरु समझा रहे हैं, हम सतगुरु की बात को अमल रूप में ढालते चले जाएं। दासी से विचार करते हुए कई प्रकार की गलतियां हुई होंगी, दासी उन भूलों के लिए आप जी के चरणों से क्षमा प्रार्थी है। दासी सबके सुखों की कामना करते हुए सिमरन करवाएगी। सभी ने मिलकर सिमरन में साथ देना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए सतगुरु माता सुदीक्षा Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरुबचन अवतार की जय। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.